दोस्तों सुखे सुखे हम आपको एक पुरी खवर सुना रहे हैं हो सकता है कि वल्ल कप से महिंदर सिंग धौनी बहार हो जाएं इसका रीजन है ICC द्वारा BCCI पर बढ़ाया जा रहा दवाब जी है ICC का कहना है कि महिंदर सिंग धौनी ने बीच मैदान में घुस कर बड़ी गलती की है और उन पर 3-5 मैचों का बैन लगना चाहिए ये बयान ससांक मनुहर जो की ICC के चेर्मेन है उनकी तरफ से आया है इसके बाद IPL चेर्मेन राजीव सुकला की तरफ से भी एक पयान आया जिससे कन्फर्म हो गया कि महिंदर सिंग धौनी पर एक बड़ा बैन लगने जा रहा है वो भी इंटरनेशनल क्रिकेट में है इंटरनेशनल क्रिकेट में महिंदर सिंग धौनी पर 3-5 मेशों का बैन लगता है जो कि ICC का कहना है तो महिंदर सिंग धौनी वर्ल्ल कप से ही भार हो सकते हैं क्योंकि अगला इंटरनेशनल मेश भारती टीम को वर्ल्ल कप महीं खेलना है लेकिन हम इसी पर आप से पूच रहें क्या महिंदर सिंग धौनी सही है या गलत हमें कومेंट डौक्स मताना ना भूलें आपको लगता है कि महिंदर सिंग धौनी भाकर में गलती की है तो गलत लेखें नहीं तो comment box में सही लेकें और हाँ BCCI और ICCC पे आप क्या सोचते हैं हमें comment box में बताना ना भूलें क्योंकि महिंदर सिंग धौनी ने अतनी बड़ी गलती नहीं की जिससे उन पर 3-5 मैचों का बैन लगाया जाना चाहिए क्योंकि पहले ही BCCI उनकी 50% मैच फीस काट चुकी है और आप भी चाहते हैं कि महिंदर सिंग धौनी वर्ल्ड कप में खेलें तो इस वीडियो को लाइक करना बिलकुल ना भूलें